दोस्तों, अगर आपके साथ ये वाला प्रॉब्लम हो रहा है कि आप प्यार मांगते मांगते थक गए हो लेकिन partner को कोई परवाह नहीं है, वो आपको प्यार ही नहीं करता है, तो आज की ये video सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। आज मैं आपको बताऊंगी प्यार ना मांग के ऐसा आप क्या कर सकते हो जिससे कि partner खुद टूट कर आपको प्यार करे। जो आज तक आपको मांगने से नहीं मिला वही आपको बिना मांगे मिल जाएगा सिर्फ तीन काम करने से। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग video है सबके लिए, लड़का लड़की सबके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग video है। अगर आप अपने partner से प्यार मांग मांग के थक गए हो तो ये video ज़रूर पूरा वॉच कर लेना, इसमें आपका ही फ़ायदा है। तो चलिए दोस्तों video स्टार्ट करते हैं। Sreeparna Sree चैनल में न्यू हो तो अब भी सब्सक्राइब करके बेल बेल आइकन दबा लीजिए ताकि मेरी आने वाली ऐसे ही love tips के कोई भी video आप मिस ना कर जाओ। तो चलिए दोस्तों video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले काम में आ जाते हैं। पहला जो काम है वह है दोस्तों, जैसे देखो आप प्यार में पड़ते हो, ठीक है, फिर आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे से अपना टाइम स्पेंड करने लगते हो और फिर आपको ऐसा एहसास होता है कि आपका partner बहुत खास है और आपका partner अगर आपके लाइफ से चला गया तो आपका लाइफ एकदम बेजान हो जाएगा, आपके लाइफ में कुछ नहीं बचेगा अगर partner चला गया तो। और ये सोच के आप बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो जाते हो अपने partner के प्रति और उसको बहुत ज़्यादा प्यार दिखाने लग जाते हो, प्यार करने लग जाते हो, क्योंकि आपके मन में एक डर सा बैठ जाता है कि इतना अच्छा partner मुझे कहीं नहीं मिलेगा और ये अगर मुझे छोड़कर चला गया तो बस मेरा तो लाइफ ख़त्म हो जाएगा। इस सोच के चलते आप अपने partner को बहुत ज़्यादा सर पर चढ़ा लेते हो और यहाँ से आपकी गलती शुरू होता है। जैसे ही आप अपने partner को बहुत ज़्यादा सर पे चढ़ाते हो, उसको बहुत ज़्यादा प्यार दिखाते हो और उसको ऐसा फील करवाते हो कि आपके लाइफ में सिर्फ और सिर्फ वही है और कुछ नहीं है, तब partner भाव खाना स्टार्ट कर देते हैं और आपको ग्रांटेड लेना शुरू कर देते हैं। और जब वो आपको ग्रांटेड लेते हैं, थोड़ा-थोड़ा ignore करते हैं और तब आपको फील होता है कि मेरा जो डर था वो अब धीरे-धीरे सच होने लगा है, partner मेरे ज़िंदगी से जाने लगा है और फिर आप उससे प्यार मांगना शुरू कर देते हो भिखारी की तरह। तो दोस्तों भिखारी को लोग भीख देते हैं लेकिन प्यार नहीं देते हैं, तो आपको भिखारियों की तरह प्यार नहीं मांगना है, आपको अपने आप को शक्तिशाली बनाना है। आपको ऐसा दिखाना है कि तुम अगर चले भी जाओगे मेरे लाइफ से तो मेरे लाइफ में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने partner को अपमान करो, रूडली बात करो, ऐसा कुछ नहीं करना है, लेकिन हाँ उससे आपको प्यार की भीख नहीं मांगना है। तो पहला काम ही ये है दोस्तों, अब तक जो आप प्यार की भीख मांग रहे थे उसको आप बंद करो, प्यार की भीख मांगना बंद करो। दूसरे काम में आते हैं, जैसे आप अपने partner से प्यार की भीख मांगना बंद करते हो वैसे आपके partner की सिट्टी विट्टी गुल हो जाएगा। फिर वो सोचेंगे कि क्या हो गया, इतने दिन तो मेरे इर्द गिर्द घूम रहे थे, मेरे सामने आके भिखारियों की तरह प्यार मांग रहे थे, अचानक से तुम्हें इतना शक्ति कहाँ से मिल गया।
अचानक से तुम्हें हो क्या गया है कि तुम अब मेरे से प्यार तक नहीं मांगते हो। तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, ये दूसरा काम है दोस्तों। उस सिचुएशन में आपको ये बताना है कि ऐसा तो कुछ भी नहीं है, तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है? क्योंकि दोस्तों ये बहुत सेंसिटिव सिचुएशन है और इस सिचुएशन में 100 में से 99% लोग गलती कर देते हैं। वो बोलते हैं तुम तो मुझे प्यार नहीं देते हो, फिर मैं video देखा, फिर मुझे लगा कि तुमसे प्यार नहीं मांगना चाहिए, या फिर सभी बता रहे थे, मेरे दोस्त बोले कि उससे प्यार मत मांगो, इसीलिए मैं ऐसा हो गया हूँ, या फिर खुद को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती होती है दोस्तों। आपको ऐसा बिल्कुल नहीं बताना है। जब वो आपसे पूछने आते हैं तब आपको ये बताना है कि ऐसा तो कुछ भी नहीं है, तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है, तुम्हें भ्रम हो रहा है क्या, या फिर तुम सपना देख रहे हो क्या। इस तरह से आपको मजाक में लेना है इस बात को और उसको ऐसा दिखाना है कि आप में तो कोई चेंजेस नहीं आया, उसको ही भ्रम हुआ है। और ये चीज़ जैसे दिखाओगे फिर partner के अंदर डर होना स्टार्ट हो जाएगा। उसको लगेगा कि शायद आपके लाइफ में कोई और आ गया है, इसीलिए आप उससे अभी प्यार की भीख मांगना बंद कर दिए हो और आप उसके ऊपर अटेंशन भी कम देने लगे हो। तो ये जो दूसरा काम है ना, बहुत ही आपको सिंसियर होके करना है। अगर आप गलती कर दोगे तो फिर से partner वैसा ही बर्ताव करेंगे, क्योंकि उसको पता है आप अपने दिमाग से तो कुछ नहीं कर रहे हो, या फिर आप कोई video देखे हो, या फिर आप किसी का सलाह लिए हो, तो इससे क्या होगा, वो निश्चिंत हो जाएंगे। उसको लगेगा कि मेरे partner इसका मतलब मेरे ही पीछे पड़ा हुआ है, ठीक है। लेकिन जैसे आप ये दिखाते हो कि ऐसा तो कुछ भी नहीं है, मैं तो बिल्कुल नहीं चेंज हुआ हूँ, तो इसे partner के अंदर डर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये आपका दूसरा काम है। अब थर्ड काम में आ जाते हैं। अगर आप चाहते हो कि partner आपको टूट कर प्यार करे, सिर्फ और सिर्फ आपको ही प्यार करे, तो दोस्तों आपको अकेला खुश रहना सीखना पड़ेगा। सुनने में ये थोड़ा सा अटपटा आपको लग रहा है, लेकिन ये आपकी ज़िंदगी का सत्य मैं आपको बता रही हूँ। जितना आप अकेला खुश रहना सीख जाओगे उतना ही partner आपको टूट कर प्यार करेंगे। क्योंकि दोस्तों जितना आप अकेला खुश रहना सीखोगे उतना ही partner के ऊपर से डिपेंडेंसी आपका कम हो जाएगा। partner को ऐसा फील होगा कि मैं अगर ना भी रहूँ तो भी ये अपने आप खुश रह सकता है या फिर रह सकती है, या फिर मैं अगर इसको मेरा कंपनी ना दूँ, या फिर मैं इसको साथ ना दूँ, मैं इसको पैसा ना दूँ, मैं इसको इमोशनल सपोर्ट ना दूँ, तो भी ये अच्छे से अपने आप में सर्वाइव कर सकता है या फिर कर सकती है। जैसे ये चीज़ partner के मन में आएगा वैसे ही partner के लिए आप एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी प्रतीत होगे और जैसे ये चीज़ होगा partner ऑटोमेटिकली टूट के आपको प्यार करेंगे। लेकिन मैक्सिमम लोग यही गलती कर देते हैं, partner के ऊपर अपना पूरा डिपेंडेंसी करते भी है और partner को दिखा भी देते हैं, और इसीलिए partner क्या करते हैं, फिर उसको पता चल जाता है कि ये तो मेरे ही ऊपर डिपेंडेंट है, मेरे ही बोझ है, मैं इसको खाना दूँ तो ये खाएगा, मैं इसको प्यार दूँ तो ही ये खुश रह पाएगा। और इस वजह से partner फिर आपको ग्रांटेड लेना स्टार्ट कर देते हैं और आपको फिर भिखारी बन के भीख मांगना पड़ता है, जबकि उससे कोई फ़ायदा भी नहीं होता है। ठीक है, तो ये जो तीन पॉइंट मैं बताई, इसको अगर आप अच्छे से फॉलो कर पाओगे तो देखना आप अभी तक प्यार की भीख मांग रहे थे ना, अभी देखो पूरा सिचुएशन ही चेंज हो जाएगा। partner आपके पीछे आएंगे और टूट कर प्यार करेंगे, लेकिन शर्त यही है।